Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे विद्युत धारा, Electric Current का जो है आज हम लोग part 4 हम लोग इसका डिस्कस करेंगे। part 3 हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं और आज हमारा विद्युत धारा का आज लास्ट part है। इसमें हम लोग 180 प्लस MCQ question जो है ये part में हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे और एक से लेके 141 क्वेश्चन जो है हम लोग उसको तीन part में कवर कर लिए हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। 141 नंबर कर लिए हैं, आज हम लोग 142 नंबर से क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। देखिए क्वेश्चन है, चालक तार को खींचकर 50% वृद्धि कर ली जाए तो प्रतिरोध में प्रतिशत परिवर्तन क्या होगा। इस टाइप के क्वेश्चन के लिए कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए फॉर्मूला है। देखिए प्रतिशत परिवर्तन प्रतिरोध के लिए फॉर्मूला जो है, प्रतिशत परिवर्तन परिवर्तन प्रतिरोध, इसके लिए जो है इसका फॉर्मूला है एन स्क्वायर माइनस वन गुने हंड्रेड। एन क्या है, देखिए पचास प्रतिशत वृद्धि हुआ, यही है एन। मान लेते हैं कि जैसे तार, चालक तार को खींचकर मान लेते हैं जो इसका है एक्स है वन, तो कितना इसमें वृद्धि कर देना है, तो एक्स डैश पचास प्रतिशत बढ़ा देना है। तो एक का पचास प्रतिशत कितना आएगा, जीरो पॉइंट फाइव। तो इसमें क्या हो गया, वन प्लस जीरो पॉइंट फाइव अगर बढ़ा देंगे तो कितना आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव, जो कि यही हमारा है एन। कितना है, मान लेते हैं कि x इक्वल टू है वन और इसमें हमको बढ़ा, बढ़ा देना है पचास प्रतिशत वृद्धि कर देना है। देखिए तो एक का पचास प्रतिशत कितना होता है, जीरो पॉइंट फाइव, जो कि वृद्धि कर दिए तो आ गया वन पॉइंट फाइव। यही है यहाँ पे एन, बस यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना है तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा देखिए वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, गुने हंड्रेड। इसको जब सॉल्व करेंगे तो वन पॉइंट टू फाइव गुने हंड्रेड कितना आ गया, एक सौ पच्चीस प्रतिशत, जो कि है इसका सही उत्तर है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है, एक सौ पच्चीस प्रतिशत। नेक्स्ट है, सेम इसी टाइप का क्वेश्चन है। देखिए अगला क्वेश्चन, एक तार को खींचकर तीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है। यहाँ पे कितना था, पचास प्रतिशत, और यहाँ पे है इस क्वेश्चन में तीस प्रतिशत। यहाँ भी मान लेते हैं सपोज x है, मान लेते हैं कि एक और x डैश इसका अगर तीस प्रतिशत बढ़ा देंगे तो एक का तीस प्रतिशत कितना होता है, वन प्लस जीरो पॉइंट थ्री, जो कि आता है वन पॉइंट थ्री, कितना गया वन पॉइंट थ्री, यही है हमारा एन। सेम फार्मूला इसके लिए यूज करेंगे, क्या है, कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा, नया प्रतिरोध कितना, तो देखिए इसके लिए फार्मूला है जो यूज किए थे सेम फार्मूला यही है, एन स्क्वायर माइनस वन गुने हंड्रेड। तो बस यहाँ पे पुट कर देना है एन स्क्वायर माइनस वन गुने हंड्रेड, एन का जगह पे ले लेना है वन पॉइंट थ्री का स्क्वायर माइनस वन गुने हंड्रेड। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, सॉल्व करने के बाद ये आ जाएगा सिक्सटी नाइन परसेंट, जो कि है ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। आप वीडियो को पॉज कीजिए, उसके बाद खुद से कैलकुलेशन कीजिए इसको। बस इसमें ये वाला फॉर्मूला लगा देना है एन स्क्वायर माइनस वन गुने हंड्रेड। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन देखने से पहले यहाँ पे जो है ये जो दिया है 180 प्लस क्वेश्चन है, ये सब जो क्वेश्चन है based on NCERT and previous year question पे ये सब आधारित है, जो कि Railway, SSC, BPSC, UPSC जितने भी previous year क्वेश्चंस आए हैं उसी के ऊपर ये सब क्वेश्चंस बेस्ड है। नेक्स्ट है सिक्स मिली एम्पियर की धारा मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में कितना विक्षेप उत्पन्न करेगा यदि दो मिली एम्पियर तीन डिग्री का विक्षेप उत्पन्न करता है। इसमें विक्षेप निकालना है, इसके लिए एक कंसेप्ट है। देखिए इसमें बस हम लोग वही वाला कंसेप्ट लगा देंगे। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए विक्षेप जो दिया हुआ है यहाँ पे, विक्षेप मतलब हो गया कि थीटा, तो विद्युत धारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है थीटा के, जो कि है विक्षेप। तो यहाँ से क्या फॉर्मूला आता है, I one by I two equal to theta one by theta two. यहाँ से I one कितना दिया हुआ है, I one दिया है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे I one कितना दिया गया है दो बाई छः, कितना कितना है देखिए I one है दो और आई टू है छः, दो मिली एम्पियर और छः, तो दो बाई छः, और थीटा वन कितना दे दिया गया है तीन डिग्री दिया है, तीन डिग्री दिया है, और यहाँ पे हमको निकालना है थीटा टू। जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद कितना आ जाएगा, छतरी अठारह, अठारह को दो से भाग दे देंगे तो थीटा टू आ जाएगा यहाँ पे नाइन डिग्री, जो कि इसका सही उत्तर है। बस हमको ये कंसेप्ट जानना है कि विद्युत धारा का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जो होता है वो होता है थीटा। विद्युत धारा का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है थीटा, जो कि है विक्षेप। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। दोस्तों इसका 180 प्लस क्वेश्चन का जो है PDF वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दिया गया है, आप वहां से जाइए उसको डाउनलोड कर लीजिए, या फिर आप हमारा Whatsapp करें या हमारे Whatsapp ग्रुप में जुड़ जाइए eight six double two nine zero four two five zero में, या फिर टेलीग्राम चैनल है MG Manish Guru करके, उससे आप जुड़िए, या फिर फेसबुक पेज है MG Manish Guru करके, आप उसको लाइक कीजिए किसी भी PDF या अपडेट के लिए। अगला क्वेश्चन, एक गैल्वेनोमीटर जिसका प्रतिरोध 38 ओम है, जिससे धारा एक एम्पियर मापा जाता है, यदि इसे एमीटर में परिवर्तित 20 एम्पियर की धारा मापने योग्य बनाए तो कितना प्रतिरोध इसमें जोड़ा जाएगा। इसके लिए एक फॉर्मूला है, देखिए इसमें हम लोग दो फॉर्मूला यूज करेंगे। <coughs> सॉरी, एक फॉर्मूला है N equal to I by I G. ये जो I है, I क्या है, एमीटर करंट है, और जो IG है, देखिए G है फॉर गैल्वेनोमीटर, तो क्या हो गया, गैल्वेनोमीटर करंट है। तो यहाँ से N निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, I दिया है, देखिए यहाँ पे है 20 एम्पियर, तो I है 20 जो कि है एमीटर करंट का, और एक एम्पियर जो दिया है ये गैल्वेनोमीटर करंट का, ये वाला जो दिया है एक एम्पियर ये गैल्वेनोमीटर करंट का, तो यहाँ पे आ गया एक, तो कितना आ जाएगा, N का वैल्यू आ जाएगा, N आ गया यहाँ पे 20। और एक और फॉर्मूला इसमें यूज करेंगे, S equal to जी बटे में N minus one. G कितना दिया है, जो कि प्रतिरोध जो है 38 ओम दिया है, और N तो हम लोग निकाल लिए हैं, तो इसमें इसका कितना प्रतिरोध जिसमें जोड़ा जाएगा, तो इसमें डायरेक्ट इसमें बस पुट कर देना है वैल्यू को। देखिए 38 दिया है जी, ये है जी, जी बराबर है 38 ओम, एन बराबर है यहाँ पे आ गया है सॉल्व करने के बाद 20, तो बटे में 20 माइनस वन, तो अड़तीस बाई बीस में से एक गया 19, और 19 को दो बार में भाग देंगे तो आ जाएगा, बस इसको सॉल्व कर देना है, कितना आ गया देखिए 2, जो कि है ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी दो ओम, दो ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक वोल्ट मीटर का प्रतिरोध 40 ओम है, यह 20 वोल्ट विभवांतर मापता है, इसमें कितने प्रतिरोध का तार जोड़ा जाए जिससे यह 100 वोल्ट माप सके। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें भी एक फॉर्मूला लगेगा, N equal to V two by V one. तो यहाँ पे V2 कितना दिया है 100 वोल्ट, उसके बाद इसमें V1 कितना दिया है 20, देखिए यहाँ पे है V1 है ये 20 और 100 वोल्ट जो है यह है V2। इसको जब सॉल्व करेंगे तो N कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। और यहाँ पे भी वही वाला फॉर्मूला यूज कर देना है, S equal to जी बटे में N minus one. तो G कितना है 400, G देखिए यहाँ पे जो प्रतिरोध दिया है ये 400 ओम है और N आ गया 5 माइनस वन। इसको सॉल्व कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 1600 ओम आ जाएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे तो 1600 ओम इसका सही उत्तर आ जाएगा, 1600 ओम, जो कि है ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। ये सब जो फॉर्मूला है इसको आप एक जगह नोट डाउन करके आप इसको अपने कॉपी में रखिए। एक फॉर्मूला इसमें यूज हुआ N equal to V two by V one और S equal to अगला फॉर्मूला है G बटे में N minus one.
ये सब एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है 148 नंबर क्वेश्चन, एक गैल्वेनोमीटर, ये सब गैल्वेनोमीटर से रिलेटेड ये सब क्वेश्चन है। 40 ओम प्रतिरोध 1 एम्पियर की धारा मापता है, इससे वोल्ट मीटर में बदले जो 200 वोल्ट माप तो कितना प्रतिरोध का तार सीरीज में जोड़ा जाएगा सीरीज में। इसके लिए देखिए क्या फॉर्मूला है, डायरेक्ट फॉर्मूला है S equal to V by I G minus G. कुछ नहीं करना है इसमें, बस वैल्यू पुट कर देना है। V कितना दिया है, देखिए यहाँ पे दिया है 200 वोल्ट, V बराबर है 200 वोल्ट। IG कितना दिया है, IG क्या है, गैल्वेनोमीटर करंट, जो कि कितना दिया है, देखिए 1 एम्पियर दिया है, तो 1 और माइनस G कितना दिया है, तो G का वैल्यू है 40 ओम। गैल्वेनोमीटर का जो प्रतिरोध है वो है 40 ओम। जब इसको सॉल्व कर देंगे तो ये तो बहुत सिंपल है, 160 ओम इसका सही उत्तर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है 160 ओम। अगला क्वेश्चन है, हीटर का प्रतिरोध ज्ञात करें, अंकन 100 वाट 200 वोल्ट, इसके द्वारा कितने धारा खर्च किया जाएगा। इसमें क्या निकालना है, इसमें देखिए धारा निकालना है। ये जो दिया है यहाँ पे 200 के स्थान पे 220, 220 वोल्ट होगा। चलिए इसको सॉल्व करेंगे। P equal to होता है P equal to V square by R, और यहां से हम लोग R निकालेंगे। R equal to होता है V square by P। V कितना दिया है, तो V है देखिए 220, तो 220 गुने 220 बटे में कितना वाट है P, power शक्ति कितना दिया है, तो यहाँ पे देखिए 100 वाट दिया है, तो बटे में 100। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, 484 ओम आ जाएगा। यहाँ से हम लोग निकाल लिए, आर निकाल लिए हैं। और एक और फॉर्मूला होता है P equal to V I, क्या है ये, शक्ति बराबर विभवांतर गुने विद्युत धारा। और यहां से हमको निकालना है I equal to P by V। P इसमें शक्ति कितना दिया हुआ है तो 100 दिया है, और V कितना है 220। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा, सॉल्व करने के बाद 0.454 एम्पियर, जो कि है ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। ये इस बार डायरेक्टली Railway ग्रुप डी में यहाँ से पूछा गया था, 0.454 एम्पियर। अगला क्वेश्चन है 150वां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, कार्बन माइक्रोफोन। इसका सही उत्तर है कार्बन माइक्रोफोन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित नहीं है। कार्बन माइक्रोफोन जो है यह कार्बन ट्रांसमीटर है। क्या है? तो यह कार्बन ट्रांसमीटर जो है यह है कार्बन माइक्रोफोन। यह माइक्रोफोन है जो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत तरंग के रूप में कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कराती है? ये क्वेश्चन डिस्कस किए हैं बहुत बार। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, इसका सही उत्तर है विद्युत मोटर। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है या विद्युत प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य नहीं करता है। विद्युत मोटर जो है या विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करता है। ये जो है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर विद्युत मोटर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, विद्युत मोटर में उसकी प्रारंभ के उपरांत मोटर की गति के सामान्य हो जाने पर इसमें प्रवाहित धारा प्रारंभन धारा क्या होती है? तो इसका सही उत्तर आएगा ऑप्शन डी, से कम होती है। विद्युत मोटर में इसके प्रारंभन के उपरांत मोटर की गति के सामान्य हो जाने पर इसमें प्रवाहित धारा प्रारंभन धारा से कम होती है। क्या हो जाएगी? कम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, लाउड विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में होता है। लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में होता है। अच्छा, जो लाउड स्पीकर है, ये लाउड स्पीकर का निर्माण सर्वप्रथम किसने किया? तो एडवर्ड डब्ल्यू केलॉग एवं चेस्टर डब्ल्यू राइस। कौन है? एडवर्ड डब्ल्यू केलॉग और एवं Chester W Rice, Chester W Rice. अगला क्वेश्चन, माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन, इसका पहला वाला था, इसके ऊपर वाला लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन, और एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन है माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन। तो इसका सही उत्तर क्या आएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए, ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में होता है। माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन जो है वह ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में होता है। अच्छा, कुछ क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन रिपीटेड टाइपिंग हो गए हैं, जो कि वो रिपीट हो गया है, तो उसको हम लोग डायरेक्ट कर लेंगे। जैसे कि एक सौ चौवन नंबर जो क्वेश्चन है और एक सौ इकसठ नंबर जो क्वेश्चन है ये सेम क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाली युक्ति क्या कहलाती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, डायनामो। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाली युक्ति डायनामो कहलाती है। और डायनामो जो है यह फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि डायनामो किसके सिद्धांत पे कार्य करते हैं, तो डायनामो जो है या फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करते हैं। ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, जो कि 100, यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ 167 नंबर क्वेश्चन और 155 नंबर क्वेश्चन सेम है, दो बार टाइप हो गया है। अगला क्वेश्चन है 156 नंबर, ट्रांसफार्मर द्वारा क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, एसी वोल्टता का उच्चतम अपचयन होता है। ट्रांसफार्मर द्वारा एसी वोल्टता का उपचयन अपचयन होता है। यह क्या करता है? यह उच्च विभव निम्न धारा को निम्न विभव उच्च धारा तथा विपरीत रूप में भी परिवर्तित करता है। जो ट्रांसफार्मर है यह उच्च विभव निम्न धारा को निम्न विभव उच्च धारा तथा विपरीत रूप में भी परिवर्तित करता है। ये भी क्वेश्चंस रिपीटेड है। ये है 168 नंबर और 156 नंबर, ये दो बार ये भी टाइप हो गए हैं, करीब करीब 10 क्वेश्चन दो बार टाइप हो गए। अगला देखते हैं 157 नंबर क्वेश्चन, हमारे घरों में विद्युत आपूर्ति 200 वोल्ट एसी होती है, तो 200 का मान आपूर्ति की क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, प्रभावी वोल्टता दर्शाता है। हमारे घरों में विद्युत आपूर्ति 200 वोल्ट एसी होती है, 220 का देखिए यहाँ पे भी जो है ये प्रिंटिंग है, यहाँ पे 200 नहीं होगा, मिनिमम यहाँ पे 220 होता है, 220, 220 वोल्ट। तो क्या जाएगा, जो 220 का मान जो है यह आपूर्ति की प्रभावी वोल्टता दर्शाता है। और भारत में जो बिकने वाली सभी उपकरण अमूमन जो है यह 220 से लेके 220 से लेके 240 के रेंज वोल्ट होते हैं। अगला क्वेश्चन, ये भी जो है ये क्वेश्चन है 157 नंबर के साथ है 169 नंबर क्वेश्चन, ये भी सेम क्वेश्चन है। अगला है 158 नंबर, डीसी की अपेक्षा एसी के लाभ क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, यह कम ऊर्जा हानि के साथ क्या करती है, यह कम ऊर्जा हानि के साथ लंबी दूरी तक की जा सकती है। तो जो है डीसी की अपेक्षा एसी के लाभ यह है कि यह कम ऊर्जा हानि के साथ लंबी दूरी संचरित की जा सकती है। और भारत में घरों में प्रयुक्त पर्याप्ति धारा की आवृत्ति कितनी होती है? भारत में 50 हर्ट्ज होती है, अर्थात यह एक सेकंड में 50 बार अपनी दिशा बदलती है। और एसी धारा होता है, इसका ग्राफ इस टाइप से है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी जो है ये आपको सेम क्वेश्चंस मिल जाएंगे, 170 नंबर सेम क्वेश्चंस। अगला क्वेश्चन है विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य। विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, अतिभारण, ओवरलोडिंग या लघुपतन की स्थिति में परिपथ को भंग करता है। विद्युत परिपथ में फ्यूज का जो कार्य है यह अतिभारण या लघुपतन की स्थिति में परिपथ को भंग करता है। और फ्यूज का जो प्रतिरोध है यह उच्च एवं गलनांक निम्न, निम्न होता है। जो प्रतिरोध है यह उच्च होगा और गलनांक जो है यह निम्न होता है। ये भी है एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, सेम है। अगला है विद्युत परिपथ में फ्यूज को क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, गर्म तार में लगाया जाता है। विद्युत परिपथ में फ्यूज को जो है गर्म तार मतलब कि पॉजिटिव तार में लगाया जाता है। फ्यूज एक सुरक्षा युक्ति है जो ओवरलोडिंग या शॉर्ट सर्किट के कारण उच्च विद्युत धारा से परिपथ की रक्षा करता है। फ्यूज हमेशा फेज तार या लाइन या जो जीवित तार के साथ श्रेणी क्रम में लगाया जाता है फ्यूज को। नेक्स्ट है फ्यूज के बार बार, ये भी जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन रिपीटेड है, एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन सेव है। नेक्स्ट है फ्यूज के बार बार यहाँ पे क्या दिया है, फूंक जोन पर इसे क्या होता है, इसका मतलब कि गल जाने पे, तो इसका सही उत्तर आएगा ऑप्शन डी, बिजली के मिस्त्री को बुलाकर ठीक करना चाहिए। ये देखिए नॉर्मल क्वेश्चन ये दे दिया है, फ्यूज के बार बार गल जाने पर इसे बिजली के मिस्त्री को बुलाकर ठीक करना चाहिए। बार बार फ्यूज शॉर्ट सर्किट के कारण होता है, किसके कारण? शॉर्ट सर्किट के कारण बार बार फ्यूज होता है। अगला क्वेश्चन है फ्यूज के तार का पदार्थ, ये भी जो है एक सौ इकसठ नंबर और आपको 173 से मिलेगा। फ्यूज के तार का पदार्थ क्या होगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, उच्च प्रतिरोधकता का होना चाहिए तथा निम्न गलनांक का होना चाहिए। अभी हम लोग जस्ट इसको डिस्कस भी किए हैं कि फ्यूज के तार का जो पदार्थ है यह उच्च प्रतिरोधकता एवं निम्न गलनांक का होना चाहिए, जो कि है एक सौ चौहत्तर नंबर सेम है। अगला है एक पावर सर्किट, एक पावर सॉकेट पर कई विद्युत उपकरणों को नहीं लगाना चाहिए क्योंकि क्या कारण है? तो सही उत्तर ऑप्शन बी, अतितापन के कारण बिजली की वायरिंग खराब हो सकती है। एक पावर सर्किट पर कई विद्युत उपकरणों को नहीं लगाना चाहिए क्योंकि अतितापन के कारण बिजली की वायरिंग खराब हो सकती है। और ये सेम एच कितना है, एक सौ पचहत्तर नंबर, एक सौ तिरसठ नंबर सेम है। विद्युत उपकरण को भूस्पर्कित किया जाता है जिससे क्या होगा? तो इसका सही उत्तर आएगा ऑप्शन डी, लघु पतन ना हो। विद्युत उपकरण को भूस्पर्कित किया जाता है जिससे कि लघु पतन नहीं हो। एक सौ छिहत्तर, करीब करीब दस से बारह क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड टाइपिंग हो गए हैं। विद्युत बल्ब लैंप का तंतु तप्त होकर श्वेत हो जाता है, जबकि प्रवेश संयोजी तार केवल हल्का सा ही गर्म हो पाता है, क्योंकि संयोजी तार जो है यह क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, का प्रतिरोध बहुत कम होता है। विद्युत बल्ब लैंप का तंतु तप्त होकर श्वेत हो जाता है, जबकि प्रवेशी संयोजी तार केवल हल्का सा ही गर्म हो पाता है, क्योंकि संयोजी तार का प्रतिरोध बहुत कम होता है। इसी के साथ अगर पूछेगा कि रेजिस्टेंस किसे कहते हैं, तो किसी पदार्थ का वह गुण जो चालक से होकर विद्युत धारा के प्रवाह में रुकावट डालता है वह प्रतिरोध कहलाता है, जिसको कि हम लोग ओम से डिनोट करते हैं। और ये जो है ये यहाँ पे लास्ट है, 177 नंबर ये लास्ट है, इसके बाद से कोई भी क्वेश्चन रिपीटेड नहीं है। अगला है माइक्रोफोन। नेक्स्ट है, देखिए माइक्रोफोन को ऊर्जा का परिवर्तन, हम लोग यहाँ पर ही बोल दिए थे कितना नंबर ये क्वेश्चन है, माइक्रोफोन का ऊर्जा का परिवर्तन। ये जो है हम लोग पिछले, पिछला वाला में हम लोग इसको शायद डिस्कस की थे। देखिए 166 नंबर जो क्वेश्चन है यहाँ से रिपीटेड स्टार्ट है। एक सौ चौवन नंबर जो क्वेश्चन है सेम क्वेश्चन है। देखिए माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। एक सौ चौवन नंबर 166 है, इसी हिसाब से एक सौ पचपन नंबर 167, एक सौ छप्पन नंबर 168, एक सौ संतावन नंबर 169, ऐसे करके 10 से करीब 14 क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो गया है। तो इसका डायरेक्ट डायरेक्ट इसका आंसर बता देता हूँ। माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन, तो क्या होगा, इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में होता है। इसको जो कि हम लोग डिस्कस कर लिए हैं, तो डायरेक्ट इसका आंसर बस हम लोग बता देते हैं। 167 नंबर क्वेश्चन, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाली युक्ति क्या कहलाती है? तो इसका सही उत्तर होगा, अच्छा जो इसका पिछला क्वेश्चन है, पिछला क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए, सही है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाली युक्ति क्या कहलाती है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, डायनामो। ट्रांसफार्मर द्वारा क्या होगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, एसी वोल्टता का उच्चयन अपचयन होता है। अगला क्वेश्चन, हमारे घरों में विद्युत आपूर्ति 200 वोल्ट 220 होगा, यहाँ पे 220 वोल्ट होती है और 220 का मान आपूर्ति, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, प्रभावी वोल्टता दर्शाता है। डीसी की अपेक्षा एसी के लाभ यह है, क्या है इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, यह कम ऊर्जा हानि के साथ लंबी दूरी तक की जा सकती है। ये सभी क्वेश्चन रिपीटेड है, इसीलिए बस इसका आंसर बोल के आगे निकल रहे हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अतिभारण, ओवरलोडिंग या लघुपतन की स्थिति में परिपथ को भंग करना है। नेक्स्ट है, विद्युत परिपथ में फ्यूज को, इसका क्या होगा सही उत्तर ऑप्शन ए, इसका सही उत्तर है गर्म तार में लगाया जाता है। अगला है, फ्यूज का बार बार फंकू फूंक जोन पर इसे क्या होगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, बिजली के मिस्त्री को बुलाकर ठीक करना चाहिए। नेक्स्ट है, फ्यूज के तार का पदार्थ जो है, इसका सही उत्तर ऑप्शन ई, उच्च प्रतिरोधकता का होना चाहिए तथा निम्न गलनांक का होना चाहिए। अगला है, एक पावर सॉकेट पर कई विद्युत उपकरणों को नहीं लगाना चाहिए क्योंकि इसका सही उत्तर क्या है? तो ऑप्शन बी, अति तापन के कारण बिजली की वायरिंग खराब हो सकती है। नेक्स्ट है, विद्युत उपकरण को क्या है भूसंपर्कित किया जाता है जिससे कि इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, लघु पतन न हो। अगला है, विद्युत बल्ब लैंप का तंतु तप्त होकर श्वेत हो जाता है जबकि प्रवेशी संयोजी तार केवल हल्का सा ही गर्म हो पाता है क्योंकि संयोजी तार, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो ऑप्शन बी, संयोजी तार का प्रतिरोध बहुत कम होता है। अगला है, एक साधारण फ्लोरोसेंट प्रतिदीप्ति ट्यूब में क्या होगा? ये जो है देखिए, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ तक जो है ये रिपीटेड क्वेश्चन था एक सौ सेवेंटी नंबर सेवेंटी सेवन तक, और वन सेवेंटी एट से जो है इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ से रिपीटेड नहीं है। देखिए, एक साधारण फ्लोरोसेंट प्रतिदीप्ति ट्यूब में क्या होगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, निम्न दाब पर पारा वाष्प भरी होती है। एक साधारण फ्लोरोसेंट प्रतिदीप्ति ट्यूब में निम्न दाब पर पारा वाष्प भरी होती है, लो प्रेशर पर। अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब में निम्न दाब पर नाइट्रोजन या आर्गन गैस की कुछ मात्रा इसलिए भरी जाती है जिससे कि इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, तंतु का वाष्पन न हो पाए। विद्युत बल्ब में निम्न दाब पर नाइट्रोजन या आर्गन गैस की कुछ मात्रा इसलिए भरी जाती है इसमें तंतु का वाष्पन न हो जाए।
अगला है, एसी को डीसी में परिवर्तन करने की युक्ति उपकरण को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, दिष्टकारी। दिष्टकारी इसी को कहते हैं हम लोग, इंग्लिश में कहते हैं या फिर कभी कभी यहाँ पे हिंदी में भी लिखा रहेगा रेक्टिफायर, क्योंकि एसी को डीसी में परिवर्तित करने की युक्ति को कहते हैं दिष्टकारी या फिर रेक्टिफायर। दिष्टकारी के कार्य के उल्टा कार्य करने वाला व्यक्ति को करते हैं इन्वर्टर। रेक्टिफायर का उल्टा होता है इन्वर्टर, और इन्वर्टर जो है वह क्या करता है, डीसी को एसी में बदल देता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत परिपथों में फ्यूजों की अपेक्षा लघु परिपथ भंजक एमसीबी को प्राथमिकता दी जाती है क्योंकि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, ओवरलोड को दूर करने के बाद को एक लीवर दबाकर एमसीबी पुनः सेट किया जा सकता है। इसका मूल काम दोषपूर्ण स्थिति की पहचान करके दोषी भाग में जाने वाले विद्युत शक्ति को शीघ्रता शीघ्र काट देना है। एमसीबी का यही काम है। नेक्स्ट है 182 नंबर, डायनामो जो विद्युत का जनन करता है वास्तव में क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, ऊर्जा परिवर्तन कन्वर्टर के रूप में कार्य करता है। डायनामो जो विद्युत का जनन करता है ऊर्जा परिवर्तक के रूप में कार्य करता है। डायनामो मूल रूप से यह विद्युत जनरेटर का दूसरा नाम है। यह जो डायनामो है यह किसका नाम है? यह मूल रूप से विद्युत जनरेटर, डायनामो के स्थान पे कभी-कभी जनरेटर भी लिखा रहेगा। अगला क्वेश्चन 182 नंबर, 750 वाट अंकित विद्युत स्थिति में 220 वोल्ट पर प्रवाहित धारा। इसमें देखिए क्या क्या दिया है, इसमें P दिया है, शक्ति दिया है 750 वाट ले लेते हैं 750, और V दिया है 220 वोल्ट, और हमको I यहाँ पे निकालना है। इसमें एक फॉर्मूला होता है P इक्वल टू V गुने I, P equal to V गुने I, V है विभवांतर और विद्युत धारा है I। यहाँ से हम लोग I निकाल देंगे, I बराबर आ जाएगा P by V, जो कि है यहाँ पे 720 कर लीजिए, 720, 750 के स्थान पे 720, 720 बटे में वोल्ट दिया है 220, इसको सॉल्व करने पे आ जाएगा 3.41 एम्पियर आ जाएगा। 720 बटे में 220, और P बराबर होता है V स्क्वायर बाई are. ये एक फॉर्मूला है जो कि हम लोग जानते हैं, इसका यूज इसमें नहीं है, इसमें बस नॉर्मल ये यूज है P इक्वल टू we गुने आई। तो इसका ऑप्शन नंबर आ जाएगा डी, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, इसका सही उत्तर है 3.41 एम्पियर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है यदि समान क्षमता की दो आवेशित चार्ज वस्तुओं को कई तार से जोड़ा जाता है तो क्या होगा? इसका सही उत्तर आ जाएगा ऑप्शन बी, बिजली प्रवाहित नहीं होगी। यदि समान क्षमता की दो आवेशित मतलब कि चार्ज्ड वस्तुओं को एक तार से जोड़ा जाता है तो बिजली प्रवाहित नहीं होगी। और यदि दो आवेशित चालकों का विभव समान हो तो विद्युत धारा का प्रभाव नहीं है। सेम कंसेप्ट यहाँ से है। यहाँ पे हम लोग टोटल जो है 180 प्लस क्वेश्चन हम लोग देखिए यहाँ पे कवर कर लिए हैं। ये हमारा था एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन, 180 प्लस कर लिए हैं। अच्छा, दो क्वेश्चन जो है, दो क्वेश्चन ये वाला और ये वाला बचा हुआ था जिसको हम लोग बोले थे कि विस्तार से डिस्कस करेंगे। चलिए तो इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं। एक वैद्युत केतली 220 वोल्ट पर 4 एम्पियर धारा लेती है। 1 केजी पानी को 20 डिग्री सेल्सियस से उबालने में कितना समय लगेगा? उबलते हुए पानी का ताप 100 डिग्री सेल्सियस है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए इसमें तीन फार्मूला इसमें यूज होगा और तीनों जो है ये थोड़ा अच्छे लेवल के ये क्वेश्चन है, ये कंसेप्चुअल टाइप के हैं। ठीक है, चलिए देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहला इसमें फार्मूला लगेगा कि विद्युत शक्ति जो है P बराबर होता है V गुने I। V है विभवांतर और I है विद्युत धारा। V कितना दिया है विभवांतर, देखिए 220 वोल्ट दिया है, तो 220 गुने I कितना दिया है, तो यहाँ पे I है 4 एम्पियर, तो 4 जब इसको कर देंगे तो यहाँ पे P कितना आ जाएगा, 880 वाट आ गया। पहला फॉर्मूला हमारा यूज हो गया। दूसरा है विद्युत ऊर्जा, U है, देखिए यहाँ पे इसको लिख देते हैं, U बराबर हो गया विद्युत ऊर्जा। तो विद्युत ऊर्जा बराबर U बराबर होता है, ये फॉर्मूला होता है P गुने समय, शक्ति गुने समय। P हो गया शक्ति और समय के लिए हो गया T। तो विद्युत ऊर्जा बराबर शक्ति यहाँ पे कितना दिया हुआ है, देखिए हमको सॉल्व करने के बाद आ गया है 880 वाट और यहाँ पे T नहीं है तो U बराबर आ गया विद्युत ऊर्जा बराबर 880 गुने T, जो कि है इक्वेशन नंबर 1। दूसरा है विद्युत ऊर्जा बराबर एक और फॉर्मूला होता है M गुने S गुने डेल T। अब क्या है इसमें देखिए, M दिया है जल का द्रव्यमान, जो कि कितना होता है, जल का द्रव्यमान जो होता है यह होता है M बराबर कितना दिया है, 1 केजी दे दिया गया है। और उसके बाद S जो है, S क्या है, जल की विशिष्ट ऊष्मा, जल की विशिष्ट ऊष्मा जो होता है 4200 जूल केजी पर केल्विन। S का वैल्यू हमको याद रखना पड़ेगा। और डेल टी कैसे करेंगे, तो डेल है 100 degree, T two minus T one, सौ डिग्री में से 20 डिग्री को घटा देंगे, तो बस इसमें वैल्यू पुट कर देना है। देखिए m बराबर कितना है, m है 1 गुने बयालीस सौ गुने ये कितना दिया है सौ माइनस बीस। इसको जब हम लोग सॉल्व कर देंगे तो कितना आ जाएगा बयालीस सौ गुने अस्सी, जो कि आ गया इक्वेशन नंबर दो हमारा आ गया ये विद्युत ऊर्जा बराबर आ गया बयालीस सौ गुने अस्सी, और एक आ गया विद्युत ऊर्जा बराबर आ गया आठ सौ अस्सी गुने टी। टी हमको निकालना क्या है, समय निकालना है। तो एक इक्वेशन और दो इक्वेशन को मिलाने के बाद क्या आ जाएगा, विद्युत ऊर्जा को जब हम लोग यहाँ पे मिला देंगे तो यहाँ से आ जाएगा आठ सौ अस्सी गुने टी बराबर बयालीस सौ गुने अस्सी। इसको सॉल्व कर देंगे तो टी बराबर कितना आ जाएगा, टी बराबर आ जाएगा six point three six minute, जो कि है ऑप्शन नंबर 6.3। ऑप्शन नंबर इसका बी इसका सही उत्तर है, 6.36 मिनट। देखिए इसमें सबसे पहले कौन सा फॉर्मूला लगाए, P equal to V I, दूसरा आ गया यू, यहाँ पे है विद्युत ऊर्जा बराबर होता है शक्ति गुने समय, तो विद्युत ऊर्जा बराबर शक्ति हमारा आया था 880 गुने टी। और एक और फॉर्मूला लगता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, विद्युत ऊर्जा बराबर m गुने एस गुने डेल टी। विद्युत ऊर्जा m कितना दिया है, देखिए एक के जी दे दिया है, m जो है, m क्या है यहाँ पे, तो जल का द्रव्यमान जो कि है एक के जी, और S है जो, S जो है ये जल का विशिष्ट उष्मा जो है L है, जो होता है बयालीस सौ जूल के जी पर केल्विन, और डेल टी हो गया सौ में से बीस घटा देंगे तो डेल टी आ जाएगा। और एक इक्वेशन दोनों को इक्वेट कर देंगे, बराबर कर देंगे, तो यहाँ पे है आठ सौ अस्सी गुने टी बराबर बयालीस सौ गुने अस्सी। सॉल्व करने के बाद टी बराबर six point three six minute. ये बहुत ही बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है, इसको दो तीन बार आप प्रैक्टिस कीजिएगा तभी यह अच्छा से हो पाएगा। ये क्वेश्चन एक बचा हुआ था, और इसके साथ साथ एक और क्वेश्चन, एक बेसिक सा क्वेश्चन यहाँ पे बचा था, 137 नंबर क्वेश्चन ये बचा हुआ था। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ये थोड़ा नॉर्मल टाइप का क्वेश्चन है, आसान भी है ये। देखिए एक हीटर जिसकी शक्ति कितना दिया है 1250 वाट है और जिसका विभव 115 वोल्ट है, तो ज्ञात करें प्रतिरोध एवं हीटर में धारा। इसको क्या करना है, इसमें हमको दो चीज निकालना है। क्या क्या निकालना है, प्रतिरोध भी निकालना है और धारा भी निकालना है। सिंपल है, इसमें एक फॉर्मूला लग जाएगा P equal to V square by R, V square by R. हमको निकालना क्या है, आर, तो आर बराबर आ जाएगा V square by P. V है विभवांतर, P है शक्ति। कितना दिया है, V दिया है देखिए यहाँ पे 115, तो 115 गुने 115, शक्ति कितना दिया है, शक्ति दिया है 1250, 1250। बस इसको सॉल्व कर दीजिए। सॉल्व करने के बाद इसको आ जाएगा 10.6 ओम, 10.6 ओम, जो कि हमारा ये क्या आ जाएगा प्रतिरोध। एक फॉर्मूला होता है P equal to V I, हमको यहाँ से I निकालना है बटे में, तो क्या आ जाएगा I equal to P by V।
और यहाँ पे शक्ति कितना दिया हुआ है तो 1250 और बटे में वोल्ट विभवांतर कितना दिया है तो ये है 115। इसको बस आप कैलकुलेट कीजिए, सॉल्व कीजिए। सॉल्व करने के बाद आ जाएगा 10.9 एम्पियर, जो कि इसका सही उत्तर आ गया 10.9। क्या क्या आ गया, 10.6 ओम प्रतिरोध आ गया ऑप्शन नंबर ए, और 10.9 एम्पियर इसका एम्पियर धारा आ गया। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। यहीं पे है हम लोग टोटल 180 प्लस क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं। टोटल इस चैप्टर में हम लोग विद्युत धारा में एक सौ चौरासी क्वेश्चन करीब का कंप्लीट कर लिए। इसको हम लोग चार part में कवर किए हैं। PDF के लिए भी हमारे Whatsapp ग्रुप से जुड़ जाइए, टेलीग्राम चैनल से जुड़िए और फेसबुक पेज से भी जुड़ जाइए। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, CET, Railway, SSC, UPSC, BPSC, JPSC या बिहार पुलिस, यूपीएसआई, किसी भी सिंगल एग्जाम के लिए जो MCQ बेस्ड है उसमें आप, उसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।